हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में आपको वेब डिजाइनिंग के 30 इंपॉर्टेंट MCQ बताए जाएंगे। कितने? 30 इंपॉर्टेंट MCQ बताए जाएंगे आपके o level exam के लिए। तो आपका M1, ठीक है, M1-R5 का वीडियो आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। और ये वीडियो M2-R5 यानी वेब डिजाइनिंग एंड पब्लिशिंग के 30 महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आपने इसके पहले का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ देखें जाकर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यदि आप ट्रिपल सी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं अच्छे से तो हमारे चैनल के माध्यम से आप कर सकते हैं। तो ट्रिपल सी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। केवल 15 सेकेंड का वीडियो है। कितने? 15 से यानी कि 1 मिनट से कम का वीडियो देखिए, उसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन क्या देगा इसमें, कंप्यूटर जो विभिन्न वेब पेजों को स्टोर करता है उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम वेब सर्वर कहते हैं। वेब सर्वर पर जो कंप्यूटर है वो विभिन्न वेब पेजों को स्टोर करता है अपनी, यानी कि वेब सर्वर में स्टोर करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दिया है, उपयोगकर्ता मानव है या नहीं यह जांचने के लिए कंप्यूटिंग में उपयोग किए जाने वाले परीक्षण का प्रकार कौन सा है? तो कौन सा है? कैप्चा है। तो कौन सा है? कैप्चा। आपने विभिन्न प्रकार के फार्म, फार्म को भरे होंगे तो उसमें आपको एक कैप्चा कोड दिया रहता है, जो इस बॉक्स में, मतलब यहाँ पर एक आपको अलग-अलग तरह के डिजाइन में कैप्चा कोड दिए रहते हैं, आपको जैसे बॉक्स में भरना रहता है फिर उसे क्लिक करना रहता है, तो वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन का हमारा दिया गया है, what is use of bookmark in internet browsing, यानी कि इंटरनेट ब्राउजिंग में बुक मार्क का क्या उपयोग है। तो बुक मार्क का क्या उपयोग है, तो इसका राइट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर, यानी कि भविष्य में उपयोग किए गए वेब पेजों को सेव करने के लिए उपयोग किया जाता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। बुक मार्क का उपयोग भविष्य में उपयोग किए गए वेब पेजों को सेव करने के लिए किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, चलिए देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन एक cloud computing based data storage facility है? कौन है, यानी कि कौन है जो क्लाउड कंप्यूटिंग पर बेस्ड यानी क्लाउड कंप्यूटिंग पर आधारित डाटा स्टोरेज की फैसिलिटी यानी सुविधा है? कौन है? प्ले, सॉरी हाँ, प्ले स्टोर है और जीमेल है। क्या है? सॉरी, प्ले स्टोर है और क्या है? प्रो क्या दिया है?
ड्रॉप बॉक्स, प्ले स्टोर और ड्रॉप बॉक्स, ये सब क्या हैं? Cloud computing based data storage हैं। तो ऑप्शन नंबर डी यानी बी और सी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिया गया है यूआरएल से जुड़ा एक शब्द है, तो इनमें से यूआरएल से जुड़ा एक शब्द क्या है? तो गाइस कमेंट बॉक्स में आपको बताना है यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है। आपको बहुत बार यूआरएल का फुल फॉर्म बताया गया चुका है, तो बताइएगा जरूर कमेंट बॉक्स में। तो यूआरएल इंटरनेट शब्द से जुड़ा है, तो इंटरनेट का आविष्कार कब हुआ था इसको आपको बताना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, कौन सा सर्च इंजन नहीं है? तो इनमें से कौन एक सर्च इंजन नहीं है? तो कौन नहीं है? माइक्रोसॉफ्ट। ये क्या है कि सर्च इंजन नहीं है। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? कंपनी है, सॉफ्टवेयर बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, संस्थाओं के भीतर आंतरिक संरचना या संस्थाओं के भीतर आंतरिक संचार किसके माध्यम से किया जाता है? तो यानी कि एक संस्था, यानी कि मान लीजिए एक क्या है, एक ये संस्था है, तो इसके अंदर जो कार्य होते हैं वो किसके माध्यम से होते हैं? तो किसके माध्यम से होते हैं? हमारे लैन नेटवर्क यानी कि लैन प्रोटोकॉल, लैन नेटवर्क के माध्यम से होते हैं। किसके माध्यम से? लैन नेटवर्क के माध्यम से, यानी कि लोकल एरिया नेटवर्क। और वहीं पर वैन यानी कि वाइड एरिया नेटवर्क के लिए वैन का उपयोग करते हैं। इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दिया है किसमें यानी कि किसमें पर, परिवर्तित दस्तावेज वेब पेज पर प्रकाशित किए जा सकते हैं? तो किसमें? H T M L, H T M L में परिवर्तित दस्तावेज वेब पेज पर यानी कि वेब पेज पर प्रकाशित किए जा सकते हैं, यानी कि दिखाए जा सकते हैं। तो कौन, मतलब html का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपने। तो एक वेबसाइट का होम पेज क्या कहलाता है? तो आपको बहुत बार बताया जा चुका है, एक वेबसाइट का होम पेज क्या कहलाता है? द फर्स्ट पेज कहलाता है। ऑप्शन नंबर सी क्या है इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या हमारा दिया गया है, व्हाट इज ब्लॉग, यानी कि ब्लॉग क्या है? आप लोग विभिन्न तरह के ब्लॉग बनाते होंगे अपने चैनल पर, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं? तो ब्लॉग किसे कहते हैं? एक वेबसाइट है जहां आप निरंतर आधार पर सामग्री लिखते हैं, यानी कि आ, एक वेबसाइट बनाए हैं आप, अपने मतलब मतलब रोज़गार से रिलेटेड सामग्री पेश करते हैं और ब्लॉग्स बनाते हैं कहीं घूमने फिरने का, तो उसे हम ब्लॉग कहते हैं। तो क्या दिया है व्हाट इज ब्लॉग? तो ब्लॉग एक प्रकार का वेबसाइट है जहां हम अपने निरंतर आधार पर सामग्री लिखते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, इंटरनेट पर पृष्ठों को देखने के लिए उन्हें एक किस पर यानी कि किस पर आधारित करना होगा? तो किस पर? वेब सर्वर पर। इंटरनेट पर पृष्ठ को देखने के लिए हमें वेब सर्वर की ज़रूरत होती है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। तो आई होप आपको क्वेश्चन पसंद आ रहे होंगे और आपने चैनल को लाइक सॉरी हाँ चैनल को लाइक तो करते होंगे और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एम एस एन और ए एल ओ किसके उदाहरण हैं? तो हमारा जो एम एस एन है और ए एल ओ, तो ये किसके उदाहरण हैं? सर्च इंजन के उदाहरण हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। ये तो गाइस ये बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके वेब डिजाइनिंग के लिए। तो आपका वेब डिजाइनिंग का पेपर अगस्त में स्टार्ट होने वाला है। कितने अगस्त को है? बीस अगस्त को। तो यहाँ पर दिया है वर्ड प्रेस किसको कहा जाता है, वर्ड प्रेस को हम क्या कहते हैं? तो वर्ड प्रेस को हम कंटेंट मैनेजमेंट वेबसाइट कहते हैं। वर्ड प्रेस को हम कंटेंट मैनेज कहते हैं, हाँ मैग्नेट वेबसाइट कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, सुंदर क्या सुंदर एनिमेशन बनाने के लिए निम्न में से किस वेबसाइट प्रकार का उपयोग करते हैं? तो सुंदर सा वेबसाइट एनिमेशन यानी कि एनिमेशन रहित सुंदर वेबसाइट बनाने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, किस वेबसाइट का? फ्लैश का उपयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। चलिए इसी की तरह बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। स्टैटिक वेबसाइट आमतौर पर किसका उपयोग करके डिजाइन किया जाता है? तो स्टैटिक वेबसाइट आमतौर पर ड्रीम वीवर का उपयोग करके डिजाइन किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। डायनामिक वेब पेज बनाने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग नहीं किया जा सकता है? तो इनमें से किसी का उपयोग डायनामिक वेब वेब पेज बनाने के लिए नहीं किया जाता, यानी कि P H P, A S P, net, J S P इसका उपयोग स्टैटिक वेबसाइट बनाने के लिए किया जाता है, ना कि डायनामिक। तो ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया गया है, किसी अन्य वेब पेज से जुड़े वेब पेज पर क्या दिया है, किसी अन्य वेब पेज से जुड़े वेब पेज पर आइकन या इमेज का एक टुकड़ा कहा जाता है, उसे हम क्या कहते हैं? हाइपर लिंक कहते हैं। क्या? हाइपर लिंक कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है, which of the following is a web server. तो इनमें से कौन सा एक वेब सर्वर का प्रकार है या कौन सा वेब सर्वर है? तो कौन सा है? अपाचे। ये क्या है? एक प्रकार का वेब सर्वर है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, डब्ल्यू डब्ल्यू किस मॉडल पर आधारित है? तो हमारा जो डब्ल्यू डब्ल्यू है यानी वर्ल्ड वाइड वेब, ये क्या है? डब्ल्यू डब्ल्यू का full form world wide web, यह किस पर आधारित होता है? यह हमारे क्लाइंट सर्वर पर आधारित होता है। ऑप्शन नंबर क्या है? बी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है वेब कैलकुलेटर में एक वेब रोबोट होता है। क्या वेब, हाँ वेब क्लेवर में एक वेब रोबोट होता है, किसमें? Web bot. Option number C इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए है what does H T T P stand for, यानी कि एच टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? हाइपर ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल क्या है? Hyper text transfer protocol H T T P का फुल फॉर्म होता है, इसको ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसको वर्ल्ड वाइड वेब के पिता के रूप में जाना जाता है, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब को किसने डेवलप किया था? तो टिम बर्नर्स ली ने वर्ल्ड वाइड वेब को डेवलप किया था। ऑप्शन नंबर बी क्या है इसका राइट आंसर है। चलिए, इंटरनेट किस प्रोटोकॉल इंजन का उपयोग करता है? जो हमारा इंटरनेट है वो किस प्रोटोकॉल का उपयोग करता है? तो इंटरनेट हमारा टीसीपी आईपी का, यानी कि टीसीपी हाँ आईपी का उपयोग करता है, यानी कि ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल और इंटरनेट प्रोटोकॉल दोनों का उपयोग करता है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है the internet is the internet, क्या है? The internet is the internet, यानी कि एक इंटरनेट इंटरनेट है, तो कुछ प्रकार का है नेटवर्क ऑफ नेटवर्क, यानी कि इंटरनेट नेटवर्क ऑफ नेटवर्क, यानी नेटवर्कों का नेटवर्क है, रिसोर्सेज का एक महासागर है, एक सहकारी एनर्जी है, और क्या दिया ऑल ऑफ the above, यानी कि इंटरनेट क्या है, इनमें से सभी हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। दिया है वेबसाइट के पहले पेज को हम क्या कहते हैं? होम पेज कहते हैं। आपको बहुत बार बताया जा चुका है, वेबसाइट के पहले पेज को हम होम पेज कहते हैं। तो गाइस यदि वीडियो से रिलेटेड आप पीडीएफ चाहते हैं तो आपको पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम के लिंक में मिल जाएगा। तो हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए, टेलीग्राम चैनल का नाम है o level batch, ठीक है। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है o level batch. आपको टेलीग्राम में सर्च करना है, सर्च बार में o level batch आपको वहाँ पर मिल जाएगा। वाइट कलर का लोगो होगा जो इसमें आपको इसमें दिख रहा है वाइट कलर का लोगो, ये वाला लोगो जो दिख रहा है वही होगा, ठीक है। और उसी को ज्वाइन कर लीजिए और वहाँ पर आपको सभी वीडियो के पीडीएफ आसानी से मिल जाएगा। चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए इस वीडियो को देखेगा ज़रूर और भी अपने सारे दोस्तों को शेयर करिए जो भी o level की तैयारी कर रहे हैं। और साथ में आप जो भी छात्र छात्राएँ ग्रेजुएशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे चैनल पर ग्रेजुएशन से रिलेटेड भी वीडियो उपलब्ध कराई जाती है। तो धन्यवाद। जय श्री राम, जय बजरंगबली।